प्रधान मंत्री रिशी सुनक बुदवार रात एलान ने एलान कर दिया है कि ब्रिटेन में 4 जुलाई को आम चुनाव होंगे इस अनाउंस्मेंट के बाद से ब्रिटेन की राजनीती में काफी उथल पुथल हो रही है हाला कि रिशी सुनक ने यह चुनाव चुनाव चुनावती भरा बताया है उन्होंने कहा है कि ब्रिटेन के लिए अपना भविश्य चुनने का समय आ गया है बतौर प्रधान मंत्री रिशी सुनक चुनाव में पहली बार वोटरों के सामने जाएंगे बतादे कि 2022 में सताधारी कॉंसरवेटिव पार्टी ने चुनाव से पहले पीम के नाम का एलान नहीं किया था चुनाव के बार पार्टी के संसिधी दल ने सुनक को अपना नेता चुना था यहाँ जनवरी 2025 में आम चुनाव होने की संभाब ना थी लेकिन सुनक ने साथ महीने पहले ही इसका एलान कर दिया है लेकिन रिशी सुनक के लिए इस बार जीत की रा मुश्किल नजर आ रही है बले ही रिशी सुरक जनता के सामने अपने अच्छे काम गिनवा रहे हो लेकिन उन्हें अपनी ही पार्टी के नेताव का विरोध झेलना पड़ रहा है जिससे इस चुनाव में काफी नुकसान हो सकता है